हाँ तो और मेरे भाई लोग क्या हाल चाल है और उम्मीद करते हैं अच्छे होगे। तो एक और न्यू वीडियो के साथ में आ चुके हैं वापस। अब भाई बात करते हैं इस वाली वीडियो की, तो आप सभी लोगों को पता होगा कि apex legend mobile ने अपने सर्वर को डिसकंटिन्यू करने की अनाउंसमेंट ऑलरेडी कर दी है, यानी वहाँ पर ये लोग अपने गेम के सर्वर को SHUTDOWN कर देंगे, जिसके बाद आप लोग बिल्कुल भी apex legend mobile को एक्सेस नहीं कर पाओगे। अब इसके पीछे कुछ भी रीज़न हो वो तो मेरे को नहीं पता है, बट ये काफ़ी सैड बात है apex legend mobile community के लिए, क्योंकि अभी वो एकदम ग्रोइंग फेज़ में था और ग्रो होने से पहले ही अगर कोई भी गेम डिसकंटिन्यू हो जाता है तो वो काफ़ी बुरी बात होती है। अब यहाँ पर अगर आपको पता होगा तो apex legend mobile की जो रिलीज़ डेट थी वो एक मई थी और यहाँ पर सेम वो लोग इस वाले गेम को डिसकंटिन्यू करने वाले हैं एक मई 2023 को। तो यहाँ पर भाई आप लोग क्या कहना चाहोगे ज़रूर से मेरे को कमेंट में बता देना। और अगर बात करें apex legend mobile players की तो उनके पास ऑलरेडी एक अच्छा ऑप्शन है New State Mobile को खेलने का। तो होप सो कि जो apex legend mobile के प्लेयर्स हैं वो न्यू स्टेट के अंदर शिफ्ट होंगे, because new state अभी काफ़ी ज़्यादा ग्रो हो रहा है और यहाँ पर हर एक बंदे को मालूम होगा कि न्यू स्टेट के अंदर भाई पीसी लेवल के ग्राफिक्स आपको मोबाइल डिवाइस के अंदर देखने को मिलते हैं, जो किसी भी मोबाइल गेम के लिए बहुत ही अच्छी बात होती है। और अगर बात करें भाई apex legend mobile player की, तो भाई मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा कि आप लोग न्यू स्टेट को एक बार ट्राई आउट ज़रूर से करना। बाकी आपकी मर्जी, अगर आपको पसंद आता है तो आप इस वाले गेम को रेगुलर बेसिस पे खेल सकते हो, अदरवाइज़ जो भी करना चाहो भाई वो कर सकते हो। और इसके बाद अगर भाई मैं अपनी बात करूं तो यहीं पर इस वाली वीडियो को एंड करते हैं। अब ये वाली वीडियो एक बहुत ही छोटी वीडियो थी, I hope आपको अच्छा लगा होगा, कुछ यूनिक इन्फॉर्मेशन मिली होगी apex legend mobile से रिलेटेड। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं इसी के साथ कल किसी न्यू वीडियो में। Till then bye bye.